आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, studyiq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों, चाइना ने किस तरीके से अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को रिफॉर्म कर लिया, चाइना ने कैसे गरीबी को रिड्यूस कर दिया। तो हम इन दोनों टॉपिक्स की बात करने वाले हैं, लेकिन भारत को देखते हुए ये करेंगे। हम इंडिया और चाइना को हम कंपेयर करने वाले हैं। क्यों कर रहे हैं हम? क्योंकि फार्मर प्रोटेस्ट चल रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही जबरदस्त तरीके से बताऊंगा और एक एक चीज आपको क्लियर हो जाएगी कि गलती कहां हो रही है। साथ ही साथ फार्मर प्रोटेस्ट पे परसों मैंने एक घंटे का सेशन लिया है। अगर आपको पता है तो कोई दिक्कत नहीं, नहीं पता है तो उस वीडियो को देख के इसको देखिए, क्योंकि हो सकता है थोड़ा टेक्निकल हो जाए। तो एक घंटे का सेशन, उसमें मैंने बड़ी आसानी से एक एक चीज समझाई है ये फार्मर प्रोटेस्ट के बारे में, इन तीन एक्ट्स के बारे में जो पारित किए गए हैं। ये जो आर्टिकल है इंडियन एक्सप्रेस में आया है, उदित मिश्रा ने बेहतरीन तरीके से इसको लिखा है और बताया है, एक एक चीज कंपेयर किया भारत और चाइना की। तो हम देखने वाले हैं, सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, studyiq का ऐप डाउनलोड करके आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। इंस्टा पे मैं आ गया और रात आठ से दस बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो फार्मर प्रोटेस्ट आपको पता ही है, देश भर में फार्मर प्रोटेस्ट जो है वो हो रहे हैं। बड़ी दुख की बात है कि किसान जो है वो हमारे सड़क पे आके प्रोटेस्ट कर रहे हैं और सरकार इधर झुकने को तैयार नहीं है। सरकार झुकने को क्या, हालांकि सरकार और फार्मर्स में बातचीत हो रही है। फिफ्थ राउंड ऑफ टॉक्स, पांच, अभी तक पांच बार बातचीत हो चुकी है। अमित शाह जी ने भी मुलाकात की, लेकिन अमित शाह ने जब मुलाकात की उसके बावजूद किसानों ने यह मानने से इनकार कर दिया। मतलब किसानों ने यह बोला कि हम तीनों कानून आप वापस लो, ये ब्लैक एक्ट जो है ना, काले कानून वापस लो, इससे नीचे हम कुछ नहीं मानेंगे। सरकार जो है बदलाव करने में, अमेंडमेंट करने में मान गई कि ठीक है, हम कुछ कानून में बदलाव कर देंगे, आप परेशान मत हो, आपकी जो मांगे हैं वो हम मान लेंगे। लेकिन किसान जो है वो कह रहे हैं कि ये तीनों एक्ट्स आप वापस लो, इससे नीचे हम मानेंगे ही नहीं। ये प्रोटेस्ट बढ़ता जा रहा है और ये प्रोटेस्ट में लोग जुड़ते जा रहे हैं, किसान रुकने वाले नहीं हैं। पंजाब हरियाणा, आप ये समझिए कि पंजाब हरियाणा या किसानों की बात करें तो वो एक डेढ़ साल तक ऐसे ही करते रहेंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि ये वॉरियर्स हैं। किसान जो है ना, तपती धूप में काम करता है, किसान देश को चला रहा है, किसान बहुत वक्त तक लगातार काम करता रहता बिना थके, तो उनको कोई दिक्कत नहीं है। बड़ी बड़ी सरकारों को झुका देंगे ये किसान, और इनमें इतना दम है, जब भी दुनिया भर में किसानों ने प्रोटेस्ट किया है सरकारें हिल गई हैं।
तो ये वॉरियर्स हैं जो लड़ रहे हैं और हम सबके लिए लड़ रहे हैं। लेकिन अगर ये बोले कि इस एक्ट में सब कुछ खराब है, देखिए कुछ चीजें वाकई खराब है, कुछ चीजों को बदलना चाहिए और कुछ चीजें अच्छी भी हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ये फार्मिंग रिफॉर्म्स है। तो फिलहाल वो एक घंटे का सेशन आप देखिएगा, उसमें मैंने एक एक चीज कवर किया। अब हम आर्टिकल के साथ आगे बढ़ते हैं। तो आप देखिए इसमें दो सवाल हैं, दो सवाल पूछे गए, दो एस्पेक्ट है बेसिकली। पहला इकोनॉमिक एस्पेक्ट है। पहला सवाल यही है कि क्या ये रिफॉर्म्स जो हैं they will benefit the farmers. ये जो सरकार रिफॉर्म लेके आई है, पहले इसको ऑर्डिनेंस इसका पास किया, फिर आपदा को अवसर में बदल दिया, कोविड नाइनटीन आया, कोई डिबेट तो हुई नहीं, एक के बाद एक कानून पास किए गए जिसमें ये तीन एक्ट्स भी थे। तो क्या ये रिफॉर्म्स किसानों को बेनिफिट करेंगे? दूसरा एस्पेक्ट पॉलिटिकल है, जो मैंने अभी आपको बताया कि जिस तरीके से सरकार ने इसको पारित किया, क्या वो सही है? बिल्कुल सही नहीं है, मेरे हिसाब से तो बिल्कुल सही नहीं है। प्रॉपर डिबेट होनी चाहिए थी, जितने भी किसान यूनियंस हैं उनसे बातचीत करनी चाहिए थी, तब आप इसको पारित करते। लेकिन सरकार ने इसको पारित किया। मंशा अच्छी रही होगी कि रिफॉर्मेशन चाहिए हमको, लेकिन चर्चा तो करो यार, विदाउट चर्चा ये सही नहीं लगता। तो पहला और दूसरा, पहला इकोनॉमिक एस्पेक्ट है और दूसरा पॉलिटिकल एस्पेक्ट है। पहला इंडिकेट यह करता है कि भारत में मार्केट इकोनॉमी को लेके डिस्ट्रस्ट बना हुआ है। मार्केट इकोनॉमी आपको पता ही है ना, it all depends on demand and supply. सब कुछ डिमांड एंड सप्लाई पे। भाई अल्टीमेटली किसान क्या करता है, किसान उगाएगा, अपने लिए कुछ रखेगा, बाकी बेचेगा, सिंपल सी बात है। अब सरकारें क्या करती हैं, उससे एमएसपी पे खरीद लेंगी, लेकिन यह भी सरकार जो है, आप समझिए कि एमएसपी वैसे तो तेईस क्रॉप्स पे अनाउंस किया जाता है, लेकिन देती वो किस पे है, वीट और राइस पे। और वीट और राइस में पंजाब हरियाणा सबसे ऊपर है, इसीलिए वहां पे जो मंडी सिस्टम है पंजाब और हरियाणा में वो कमाल का है। और किसानों की सबसे बड़ी मांग यही है ना कि एपीएमसी खत्म हो जाएगी, और अगर आप एमएसपी एमएसपी इतना कर रहे हो तो आप लिख दो ना एमएसपी आप देंगे हमको, आप कोई कानून बना दो, कोई नोटिफिकेशन निकाल दो कि एमएसपी नहीं हटेगा, सिंपल सी बात है। अब ऐसा बोलने को आ रहा है कि सरकार इन चीजों पे भी मान गई है। तो हम ये देख रहे हैं कि मार्केट इकोनॉमी जो है ना, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स, क्या मतलब डिमांड एंड सप्लाई पे चलता है। अल्टीमेटली किसान तो आगे बेचेंगे ही ना, तभी तो उनको पैसा आएगा। वो उगा तो नहीं है, खा तो रही है, लेकिन बेचेंगे भी ताकि पूरे देश को वो खाना खिला सके। फर्म्स को भी बेचते हैं। तो it depends on demand and supply. मतलब एक पहला जो सवाल है ये पूरा इकोनॉमिक एस्पेक्ट है। लेकिन अगर एग्रीकल्चर में बात करें तो भैया डिस्ट्रस्ट है, ठीक है। दूसरा जो एस्पेक्ट है पॉलिटिकल एस्पेक्ट, कि बिना डिबेट के पास करा दिया। अब इससे कोई अच्छा मैसेज नहीं जाता है, ये तो गलत है। इससे यह बताता है कि सरकार जो चाहेगी वो कर लेगी, यानी कि अब किसानों में और ज्यादा डिस्ट्रस्ट है, वो भरोसा नहीं कर रहे हैं।
कि कैसे सरकार काम कर रही है, कोई भी कानून ये पारित कर देंगे बिना बातचीत के, तो ये कैसे होगा? सरकार सही से काम करनी चाहिए ना, एक प्रॉपर वे होता है, लेकिन ये तो तरीका है नहीं एक डेमोक्रेसी में। ये दो सवाल हैं, दो एस्पेक्ट हैं। अब दोस्तों डिस्ट्रस्ट तो है ही, तो दोनों ही एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। ये दोनों, ये इससे जुड़ा हुआ है, ये जो पॉलिटिकल सवाल है ना, ये इससे जुड़ा हुआ है, और इकोनॉमिक सवाल पॉलिटिकल से जुड़ा, दोनों एक दूसरे से, दोनों एस्पेक्ट एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। एक बदलेगा तो दूसरा भी बदलेगा। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हम यहां तक आ कैसे गए, कैसे ये किसान जो है वो मार्केट फोर्सेस को लेके बहुत ज्यादा सस्पिशियस हो गए कि कुछ तो गड़बड़ है, और कैसे चीजें अलग हो सकती थी अगर सही से काम किया होता। हम इस इन सवालों के जवाब अब देखते हैं। तो दोस्तों इंडिया और चाइना, इंडिया और चाइना दोनों की हम बात करेंगे। अब लेक्चर का जो मेन मुद्दा है, चाइना की बात करें तो आपको पता ही है कि चाइना में कम्युनिज्म है। किसी ने नहीं सोचा था कि वहां पे कम्युनिज्म आएगा, लेकिन 1949 में माओ जेडोंग आ गए। और उसके बाद भाई communism is all about land, labour, capital, capitalism के वो बिल्कुल खिलाफ है। तो हमेशा वो जमीनों का मतलब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, सोशलिज्म की एक ब्रांच है कम्युनिज्म। तो सोशलिज्म क्या हमेशा बात करता है कि जो रिसोर्सेज हैं वो सब में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। कैपिटलिज्म में एक इंसान के पास पूरी ताकत चली जाती है, पूरा पैसा, इनइक्वालिटी बढ़ती है, लेकिन कम्युनिज्म में इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। तो भाई किसानों को तो, जो गरीब किसान है, जो पेजेंट्स हैं, भाई माओ की बात करें, माओ जेडोंग की बात करें, तो जो कम्युनिस्ट पार्टी तो उसमें ज्यादातर तो पेजेंट्स ही थे ना। गांव में इनकी पकड़ बड़ी मजबूत थी। क्यों? क्योंकि जो किसान थे वो इनकी बड़ी मदद कर रहे थे। तो अब जब चाइना में आया, चाइना में कम्युनिज्म आया, तो किसानों को बहुत उम्मीद जग गई। साथ ही साथ जिनके पास जमीन नहीं थी उनको जमीन बांटना शुरू कर दिया। अब दोस्तों सब कुछ चाइना में हालांकि अच्छा नहीं रहा। 1960-61 में चाइना में आज तक सबसे खतरनाक फेमाइन चाइना में आया है, जब लोग मिट्टी खाने लगे थे, लोग पेड़ पौधे खाने लगे थे, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं था, लाखों लाखों लोग मर गए थे। ये मैंने कवर किया, इस पे पूरा एक घंटे का सेशन है मेरा, जो 1960 से लेकर 62 तक समय था, जिसकी वजह से माओ जेडोंग को अपनी कुर्सी गंवानी पड़ी थी। 1963 में माओ जेडोंग को हटा दिया था। फिर उसके बाद कल्चरल रेवोल्यूशन शुरू हो गया चाइना में, और कल्चरल रेवोल्यूशन में हत्याकांड, बड़े बड़े लीडर्स को दौड़ा दौड़ा के मारे जाना लग, मार, मारा जाने लगा। और फिर 1975 आते आते हम देखते हैं चीजें सही हुई। उसके बाद हम देखते हैं कि दो देश जो हैं, भारत और चाइना, चाइना ने अपने रिफॉर्म्स को एग्रीकल्चर सेक्टर से ही शुरू किया। एग्रीकल्चर सेक्टर ना प्राइमरी सेक्टर है कि कहीं पे भी किसी की भी इकोनॉमी अगर जीडीपी देखें, इकोनॉमी तीन, तीन पे ही चलती है। एग्रीकल्चर यानी कि प्राइमरी सेक्टर जो नेचर से रिलेटेड है, जो नेचर ने हमको दिया है, हम नेचर का यूज करके उस सेक्टर को जो हमेशा है हमेशा रहेगा, ये प्राइमरी है, सबसे इंपॉर्टेंट है, इससे सारी चीजें निकल रही हैं। तो एग्रीकल्चर आज ऐसे तो है नहीं, साढ़े तीन चार हजार सालों से है भाई। सिंधु घाटी सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन पूरी एग्रीकल्चर बेस्ड थी। एग्रीकल्चर की ही वजह से तो साम्राज्य बने हैं ना। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पुराना प्रोफेशन है। तो अगर आपको रिफॉर्मेशन करना है तो सबसे पहले तो एग्री सेक्टर में लेके आओ। तो चाइना ये समझ गया, चाइना ने एग्रीकल्चर सेक्टर को टारगेट किया रूरल एरियाज में, लेकिन भारत ने लिबरलाइजेशन कहां से? मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से शुरू किया। इनफैक्ट 1991 में जब भारत ने इकोनॉमी खोली तो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को ज्यादा उसमें रियायतें देना शुरू किया, लिबरलाइज करना शुरू किया। ये दोनों में बहुत बड़ा डिफरेंस रहा। और इसी डिफरेंस की, क्योंकि देखो आप ऊपर जाते हो तो आपकी पह, आपको पहली सीढ़ी चढ़नी होती है, आप डायरेक्ट तीसरी चौथी सीढ़ी पे नहीं जाओगे। भारत जो है वो सेकेंडरी सेक्टर पे, पे गया, बल्कि उसको प्रॉपरली प्राइमरी सेक्टर को देखना चाहिए था। देखिए अब इसका मतलब ये नहीं कि भारत ने बहुत कुछ किया, भारत ने बहुत कुछ किया कि एग्रीकल्चर एक स्टेट सब्जेक्ट है, ठीक है, तो स्टेट ने अपने हिसाब से बहुत कुछ किया, भारत ने भी बहुत कुछ किया। वो एमएसपी लेके आए, एपीएमसी लेके आए, ग्रीन रेवोल्यूशन आया, बहुत सारे revolution, white revolution, pink revolution, ढेर सारे रेवोल्यूशन आए किया। लेकिन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे जब 1991 में इकोनॉमी खोली तो उस पर ज्यादा फोकस किया, जिसकी वजह से रेट्स डिफरेंट, क्योंकि भाई रूरल में, रूरल में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना प्रेवलेंट है ही नहीं। गांव में चले जाएंगे तो वहां पे किसान है ना, आपको इंडस्ट्रियलाइज्ड या कोई बहुत बड़ा वहां पे बिजनेस टाइकून थोड़ी ना मिलेगा, और गांव से ही शहर शुरू होते हैं। तो कहने का मतलब यह है कि चाइना ने इस पे फोकस किया, और चाइना इसीलिए दोनों देशों का अगर एग्रीकल्चर सेक्टर में बात करें तो ग्रोथ रेट बहुत अलग है। इनफैक्ट गरीबी भी भारत में ज्यादा है अगर चाइना की बात करें। एक चीज ध्यान रखिएगा, ये सारी चीजें हम क्यों बोल रहे हैं? सारी चीजें हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि हमको ये जानना है कि दिक्कत कहां पे है। अगर आप अपनी गलतियों को पहचानेंगे नहीं तो आप जिंदगी में कभी आगे बढ़ ही नहीं सकते। झूठी शान से बेवकूफी चीज, ये, ये एक बहुत बेवकूफ लोग करते हैं जो झूठी शान कि कुछ नहीं आता, अपनी गलती मान ली और तब भी हम महान, कहां से भैया, कहां से? तो जिंदगी में जब हमेशा दुखी रहोगे और परेशान रहोगे और कभी आगे नहीं बढ़ पाओगे। द सक्सेस का पहला स्टेप, सक्सेस का पहला स्टेप यही होता है कि आप अपनी गलतियों को पहचानें। तो यहां पे हम ये देख रहे हैं कि दिक्कतें क्या हैं, क्योंकि हम सब भारत में रहते हैं और भारत हमको जान से प्यारा है। अब बात करते हैं कैसे, ये सब तो बात की हमने, चाइना ने एग्रीकल्चर सेक्टर को खोला, लेकिन भैया ये सब हुआ कैसे? 2008 में, 2008 में एक पेपर पब्लिश हुआ था। ये पेपर पब्लिश हुआ था इकोनॉमिक और पॉलिटिकल वीकली में। इसका टाइटल था the dragon and the elephant, learning from agriculture and rural reforms in China and India. Shenggen Fan और अशोक गुलाटी दोनों ही international food policy research institute से रिलेटेड हैं। उन्होंने इस पेपर को पब्लिश किया। ये जो पब्लिश, ये जो पेपर इन्होंने पब्लिश किया, और उसके बाद इसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीजें थी।
इसमें यह था कि चाइना ने एग्रीकल्चर को ही अपना स्टार्टिंग पॉइंट बनाया, पहली सीढ़ी से ही चाइना ने शुरुआत कर दी। अब जब आप ऐसा करेंगे तो definitely distribution of gains, wide spread distribution of gains होगा ही होगा। एग्रीकल्चर में जाने का मतलब यह है कि आप गांव में जा रहे हो, आप गांव को डेवलप कर रहे हो, और इसीलिए हर कोई एग्री भी हुआ। चाइना में लोग गुस्से में हैं, लेकिन चाइना में डेवलपमेंट भी है, इससे भी कोई नकार नहीं सकता। और जब तक लोगों को वो मिल रहा है जो वो चाहते हैं, वो क्यों विद्रोह करेंगे? चाइना में दिक्कतें बहुत ज्यादा हैं, चाइना में लोग गुस्से में भी हैं। तो कहने का मतलब यह है कि चाइना इसीलिए लोगों को शांत करने में कामयाब हो गया कि उसने वही दिया जो लोग चाहते थे। जो गांव में रहते थे उनको एग्रीकल्चर, एग्री reforms दे दिए। ये बाद में हुआ, जब तक माओ थे तब तक कोई खास इतना डेवलपमेंट नहीं हुआ, क्योंकि माओ इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में बिल्कुल फेल थे। लेकिन जब डेंग शियाओपिंग आए, उन्होंने चीजें एकदम उलट के रख दी। तो जो रिफॉर्म थे, जो इंसेंटिव थे, बहुत जबरदस्त रिटर्न्स आए फार्मर्स को। क्रॉप पैटर्न्स बदले गए, पॉलिसी उस तरीके से कि किसानों को, क्योंकि देश किसानी पे ही चलेगा, आप जो प्रोड्यूस करेंगे वही मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में जाएगा। एक कंपनी जो कोल्ड ड्रिंक बना रही है, कोल्ड ड्रिंक कह रहा हूं, कोई चिप्स बना रही है, या अगर आप भाई मॉल में जाते हैं तो सबसे पहले फूड कोर्ट जाते हैं, आप वहीं बैठते हैं, खाना ऑर्डर करते हैं, तो वहां कहां से रहे? एक सौ रुपए का जो आप पिज्जा या दो सौ रुपए का पिज्जा मंगा रहे हैं ना, दस रुपए खाली किसान को मिल रहा है, बल्कि पूरी मेहनत किसान की है। तो किसान से वो एक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, मैन्युफैक्चरिंग मतलब वो इंडस्ट्री है, पिज्जा, पिज्जा हट, डोमिनोज एक पूरी फर्म है। तो किसान उनको प्रोड्यूस दे रहा है, लेकिन उसके बावजूद रिटर्न उनको उतना मिल नहीं रहा है। चाइना में रिटर्न आया, रिसोर्स एलोकेशन ज्यादा बेहतरीन था, जिसकी वजह से डोमेस्टिक प्रोडक्शन जो था, जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन का बेस था, बहुत तगड़ा हुआ और कंपिटेटिव हुआ। Prosperity in agriculture, dynamic rural non farm, RNF जिसको बोला जाता है, रूरल नॉन फार्म की बात करें, ये this is the main causes for rapid poverty reduction in China. यानी कि वो नॉन फार्म मतलब क्या हुआ, रूरल नॉन फार्म, किसानों ने बहुत जबरदस्त प्रोडक्शन किया, जिसकी वजह से फर्म को पैसा गया, और यही फर्म्स जो है ये गांव से ही स्टार्ट हुए, और नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज भी स्टार्ट हुई, जिसमें डायरेक्ट कंट्रीब्यूशन एग्रीकल्चर का था, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर से तो पैसा ही आया ही आया, साथ ही साथ एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम भी आई, फार्मिंग के अलावा एडिशनल सोर्स ऑफ इनकम।
ये इस लेक्चर में, सॉरी इस पेपर में लिखा है। आर एन एफ सेक्टर बहुत बड़ा कॉज है कि चाइना में गरीबी का रिडक्शन, गरीबी में गरीबी घटी। अब ये जो आर एन एफ सेक्टर बढ़ा, इधर से ही इधर से ही शुरू करते हैं, मतलब इधर पे ही। अब ये जो आर एन एफ सेक्टर बढ़ा, अब देखिए इसने कैसे सब कुछ शुरू कहां से हुआ था, एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर से आपके रूरल नॉन फार्म सेक्टर को बहुत ज्यादा बूस्ट मिला, रूरल से इंडस्ट्रीज डेवलप होने लगी, लोग आने लगे। जो नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज है भाई, नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज भी बहुत सारी होती है ना, ठीक है, तो उसमें भी उसको भी इंकरेज मिला। अब आरएनएफ सेक्टर में कैसे कैसे इससे पॉवर्टी रिड्यूस हुई, सरकार ने यह सोचना शुरू किया कि हमको आरएनएफ को और ज्यादा एक्सपैंड करना चाहिए ताकि जो गांव है वो और ज्यादा पैसा कमा सके। लेकिन सरकार के ऊपर प्रेशर ये आया, अच्छा आप गांव को तो, रूरल को तो बहुत बढ़िया, रूरल इकोनॉमी बढ़िया चल रही है, अर्बन के लिए क्या दे रहे हो, शहर को भी तो कुछ दो। तो सरकार के ऊपर ये प्रेशर बिल्ड हुआ कि शहरों के लिए भी हमको कुछ करना है, रिफॉर्मेशन लाना है। तो नॉन फार्मिंग इंटरप्राइजेज जो रूरल में थी वो स्टेट ओन्ड इंटरप्राइजेस से ज्यादा कॉम्पिटेटिव हो गई। आप समझ रहे हैं? तो जो इंटरप्राइजेस रूरल एरिया में बनी वो स्टेट ओन, जो सरकारी इंटरप्राइजेस थी उससे ज्यादा कॉम्पिटेटिव, उससे ज्यादा बेहतरीन हो गई। तो इसका मतलब क्या होगा भाई, सरकार कोई चीज चला रही है, गांव में कोई इंटरप्राइज डेवलप हो गई, मान लो गांव ने लेस बनाना शुरू कर दिया, ठीक है, तो किसान गांव को आलू प्रदान कर रहा है, उससे लेस बन रहा है, चिप्स बन रहे हैं, चिप्स कह रहा हूं, लेस कह रहा हूं, चिप्स बन रहे हैं, तो चिप्स बन रहे हैं। अब हुआ क्या, वो इंटरप्राइज जो है वो बहुत बड़ी हो गई, सरकार की अपनी इंटरप्राइजेस है वो इतनी बड़ी नहीं है, तो अब सरकार क्या करेगी, जो उसकी खुद की कंपनीज हैं उसको और बड़ा बनाएगी, उसमें भी रिफॉर्मेशन लाएगी। तो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज इसमें भी रिफॉर्म्स लेके आए, जिसकी वजह से ऑल ओवर इकोनॉमी बढ़ी, मैक्रो इकोनॉमिक reforms आए, ठीक है, यानी कि इकोनॉमी और तेजी से बढ़ी। अब क्या हुआ, गांव को देखते देखते स्टेट reforms आए, मतलब स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस में रिफॉर्मेशन आया। अब इसमें आएगा तो डेफिनेटली मैक्रो इकोनॉमिक चेंजेस आएंगे, बड़े पैमाने पे इकोनॉमी बदलेगी, और जिसकी वजह से इकोनॉमी बढ़ेगी तो गरीबी अपने आप कम होगी ही होगी। सिंपल सा कंसेप्ट है। तो अब आप देखिए 1978 से लेकर 2002 तक जो एग्रीकल्चर ग्रोथ थी वो डबल हो गई, बहुत तेजी से बढ़ी, और इसीलिए पॉवर्टी जो चाइना में है वो 33% से नीचे गई। जो पॉपुलेशन इतनी गरीब थी एक समय पे, उसके पास कुछ नहीं था, इतना सूखा पड़ रहा था, वो घट गई। इंडिया में क्या हुआ, ये तो चाइना की बात कर ली, इंडिया में क्या हुआ, बहुत नेहरू को आप लोग बोलते हैं, मुझे समझ में नहीं आता है, मैं आपको बता देता हूं। नाइनटीन सिक्सटीज में Poverty Reduction बहुत तेजी तेजी से हुआ। अब जो बोलते हैं, एक मैं आपको तर्क देता हूं, वो आप, अगर आपके, आप बिल्कुल मुझसे डिसएग्री कर सकते हैं।
क्रिकेट मैच होता था पहले जब सचिन आए थे तो क्या था कि पूरी टीम सचिन पे डिपेंड रहती थी। तो मान लो 300 का टारगेट बनाया है तो सचिन सेंचुरी मारता था और जैसे ही सचिन आउट हुआ पूरी टीम आउट हो जाती थी। सचिन ने अपना काम कर दिया, बाकी टीम को भी अपना काम करना पड़ेगा ना। समझ रहे हो कि नहीं मैं क्या बोल रहा हूं? जवाहरलाल नेहरू अपना काम करके चले गए। 1960s, ये देख लीजिए आंकड़े हैं, ये फैक्ट्स हैं ये। 1960s में Poverty Reduction हुआ, जबरदस्त Poverty Reduction हुआ। क्योंकि आपको बता दूं जब भारत आजाद हुआ था तो पूरी दुनिया, भाई वेस्ट वर्ल्ड पूरा पाकिस्तान के साथ था, ये आपको पता ही है, कई बार मैं बता भी चुका हूं। तो पूरी दुनिया बस गिद्ध की तरह आंख लगा के बैठी हुई थी कि भारत बचेगा ही नहीं, भारत गया काम से, क्योंकि भारत कोई देश ही नहीं है, उसको तो इतनी रियासतों को मिला के एक देश बनाया है, अलग अलग कल्चर और सबको। लेकिन हम शुरू से ही ऐसे रहे हैं, यूनिटी इन डाइवर्सिटी। एक अगर टेबल पे एक ही तरीके का खाना हो तो बेकार है, बेस्वाद है। अलग अलग तरीके के खाने जब होते हैं ना तो मजा आता है। तो हम वैसे ही हैं, हम पूरी दुनिया में सबसे बड़े इसीलिए हैं क्योंकि हम डाइवर्स हैं और यही हमारी ताकत है। लेकिन यह बिल्कुल सच है कि जब ब्रिटिश हमको छोड़ के गए तो हम नेगेटिव में चले गए और बहुत मुश्किल था। लेकिन उस समय की लीडरशिप इतनी कमाल की थी, चाहे वो वल्लभ भाई पटेल हो, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू हो, चाहे वो राम मनोहर लोहिया हो, जितने लीडर्स आप उठा के देख लें वो कमाल के थे, शानदार। और उन्होंने उस लीडरशिप को, चाहे साउथ का के कामराज हो, अब जो साउथ के लीडर्स हैं, नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट, हर जगह के लीडर्स आगे लेके गए भारत को। अब जब आगे लेके गए तो 1960s में रैपिड Poverty Reduction हुआ। ये देखिए आप, ये पेपर में लिखा है बाकायदा। अब रैपिड Poverty Reduction, अब पॉवर्टी रिड्यूस कैसे हुई? पॉलिसीज की वजह से। लाल बहादुर शास्त्री है, उन्होंने भी बहुत बढ़िया पॉलिसी अपनाई, फिर उसके बाद ग्रीन रेवोल्यूशन शुरू हुआ, तो इससे Poverty Reduction हुआ, ठीक है। लेकिन बाद के लोग जो आए बिहार और यूपी में स्पेशली जो पॉलिटिक्स थी वो बिल्कुल बेकार थी। तो एक्चुअली में अगर आपको किसी को ब्लेम करना है कि भारत डेवलप क्यों नहीं हुआ, तो वो बाद के लीडर्स हैं। शुरुआत में वो अपना काम करके चले गए, उसके बाद आप उस लेगेसी को कैसे संभालते हैं आप पे डिपेंड करता है। एक बिजनेस अगर आपने पिताजी ने सेटअप कर दिया है तो आप उसको आगे कैसे ले जाओगे वो आप पे डिपेंड करेगा। आप अगर उसको बर्बाद करोगे तो आपको हम ब्लेम करेंगे, ना कि आपके पिताजी को कि तुम्हारे पिताजी ऐसा करके गए थे। ऐसा तो होता नहीं है ना। तो ये चीज थोड़ा सा समझो, क्योंकि इतने बड़े बड़े लीडर्स को जब गालियां दी जाती है ना, पहले तो आप वैसे हो तो जब पढ़ो तो ये गलत है, दैट्स नॉट गुड। ये सब लीडर जितने भी हैं इन सबने भारत के लिए बहुत कुछ किया है। बट एनीवे, हम थोड़ा सा, मैं आपको पता ही है कि कभी कभी ऑफ टॉपिक चला जाता हूं। तो भारत में Poverty Reduction 1960s में हुआ और 1980s में भी हुआ, लेट 1980s में भी भारत में Poverty Reduction हुआ, ठीक है। लेकिन ये this was not because of reforms, that is due to strong policy support to agriculture.
जब जब भारत ने एग्रीकल्चर को एग्रीकल्चर को ध्यान में रखा है तब तक हमेशा भारत में Poverty Reduction हुआ है। इसीलिए पंजाब और हरियाणा प्रोटेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि भाई पंजाब लैंड ऑफ फाइव रिवर्स है, फर्टाइल है। हरियाणा आप चले जाइए, कच्चा मकान आपको दिखेगा ही नहीं, इतनी जबरदस्त प्रॉस्पेरिटी है वहां पे हरियाणा में। हरियाणा और पंजाब जो है, वीट और राइस सबसे ज्यादा तो वहीं से आता है ना, गेहूं सबसे ज्यादा हरियाणा खेती में नंबर वन है। क्यों? क्योंकि वहां पे मैंने बताया एग्रीकल्चर स्टेट सब्जेक्ट है, मंडियों का काम वहां पे बहुत बेहतरीन है। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है कि पूरे देश में अगर आप देखें, जैसे उड़ीसा का किसान इतना अमीर नहीं है, उड़ीसा का किसान गरीब है, लेकिन पंजाब और हरियाणा का किसान बहुत अमीर है। तो वही सरकार से बोल रहा है कि आप भैया एक जो एक्ट लाए हो, प्राइवेट मंडी जो बना रहे हो, भाई प्राइवेट अगर बहुत डेवलप करेगा, उनके पास इतने करोड़ों रुपए हैं, तो तो आप हमारी मंडी को एपीएमसी खत्म हो जाएगी, हम कहां जाएंगे फिर, हम तो बर्बाद हो जाएंगे। और अगर प्राइवेट मंडीज को आप ये सुनिश्चित करो ना कि आप एमएसपी पे ही वो हमसे माल खरीदे, अगर वो एमएसपी पे माल नहीं खरीदेंगे तब क्या होगा? क्योंकि जब किसी के पास बहुत ज्यादा पैसा होता है तो उसके पास पावर बहुत जबरदस्त होती है। तो इसीलिए ये प्रोटेस्ट हो रहे हैं। अब आपको पता ही है कि भारत जो है that still continues with the food procurement and distribution. दो two thirds of the population जो है उसके लिए हम स्टेट फूड प्रोक्योरमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, क्योंकि ये सही है भाई, हमको फूड सिक्योरिटी देनी है, 80 करोड़ लोगों को फूड सिक्योरिटी देनी है। मनमोहन सरकार ये एक्ट लेके आई थी 2013-2014 में, आपको याद ही होगा जाने से पहले, बहुत बढ़िया कदम था ये, क्योंकि भाई गरीबों को तो हमको खाना देना ही है ना, तभी तो फूड प्रोक्योरमेंट क्या एफसीआई करती है। अब यही एफसीआई क्या है, एमएसपी पे माल खरीदेगी किसानों से, और यही फूड प्रोक्योर करते हैं एमएसपी पे, और फिर ये यहां पे गोदामों में जाता है और फिर ये लोगों को मिलता है दुकानों से, लेकिन इसमें भी बड़ा घपला होता है। तो इंडिया चाइना में डिफरेंस कहां आ रहा है ये हमको देखना है। तो चाइना के पॉलिसी मेकर ने पहले क्या किया, इंसेंटिव देना शुरू किया और इंस्टीट्यूशंस बनाने शुरू किए। मैंने बताया ना आरएफएन, इंस्टीट्यूशंस और इंसेंटिव देना शुरू किया नाइनटीन एटीज में, और उसके बाद मार्केट को धीमे धीमे ओपन किया, सेंट्रल प्लानिंग को विड्रॉ किया, और तब हमने स्कोप ऑफ प्रोक्योरमेंट बढ़ाया। समझे क्या बोल रहा हूं मैं? मैं ये बोल रहा हूं भारत क्या कर रहा है, भारत ये सब नहीं कर रहा है। चाइना ने क्या किया, फिर से आप कंपेयर करते हैं अभी हम, ठीक है। चाइना ने क्या किया, चाइना ने पहले किसानों को इंसेंटिव दिया कि तुम उगाओ हम तुमको पैसा देंगे, परेशान मत हो, बिजली फ्री, फ्री नहीं मतलब बहुत इंसेंटिव दिए, इंस्टीट्यूशंस बनाए, इंस्टीट्यूशन बनाया। उसके बाद 1985 आते आते मार्केट को धीमे धीमे खोलना शुरू किया।
और खुद पीछे हट गया। मैं आपको सक्सेस के दरवाजे तक ले गया और मैं पीछे हट, हट गया। चाइना ने यह किया। अब इससे हुआ क्या भाई, किसान जो है वो बिल्कुल आगे तक पहुंच गए इन सब स्टेप से। फिर प्राइवेट ट्रेड और प्राइवेट ट्रेडर्स आए, मार्केट बना बढ़ा। इससे क्या हुआ कि पहले आपने अच्छी खासी जमीन तैयार कर दी है और उसके बाद अगर प्राइवेट इंटरफेयर भी कर रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन भारत में उल्टा हो रहा है, भारत में पहले ही मार्केट को खोला जा रहा है, ये जो रिफॉर्मेशन आए हैं ये दिक्कत है। लेकिन वही चीज है कि देखिए भारत चाइना का मॉडल रेप्लिकेट नहीं कर सकता क्योंकि भारत और चाइना बिल्कुल अलग है। भारत चाइना में इनिशियल कंडीशन की बात करें 1970 में भी अगर हेल्थ, एजुकेशन और इक्वालिटी की बात करें तो भैया चाइना जो है वो भारत से काफी बेटर था, पावर सेक्टर में भी ग्रोथ हो रही थी। तो इसीलिए प्राइवेट और इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शन की मतलब जो चाइना की रूरल पॉपुलेशन पे लगा, ठीक है, कंट्री ने अच्छी खासी ग्रोथ जो है वो अटेन की। लेकिन भारत में ऐसा नहीं था क्योंकि हम दो दो वॉर ऑलरेडी लड़ चुके थे और दिक्कत बहुत ज्यादा थी भारत में। तो ये चाइना, तो हम सिंपली ऐसा नहीं कर सकते कि चाइना का पूरा का पूरा मॉडल कॉपी कर लिया, वो हमारे लिए पॉसिबल भी नहीं था। सिचुएशन के हिसाब से हमने डील किया। तो अगर आप ब्रॉड पर्सपेक्टिव से देखो, अभी जो एमएसपी की डिमांड हो रही है वो भाई एक तरीके से हरियाणा और पंजाब की बिल्कुल सही है कि हम कैसे एमएसपी, देखिए सरकार बोल नहीं रही कि हम एमएसपी गिव अप करेंगे, लेकिन ये जो इंसेंटिव है ये आप लिख तो दो कम से कम। तो अभी आइडियली सरकार को करना क्या चाहिए, सबसे पहले तो सरकार should have build up the case for market ground up. पहले तो आप उनको लेवल प्लेइंग फील्ड पे लेके आओ और तब आप फार्मर को अलाउ करो, टाइम दो कि मार्केट फोर्सेस के हिसाब से आप एडजस्ट करो, तब ये सारे रिफॉर्म्स अच्छे भी लगते हैं। लेकिन एक चीज और बता दूं कि अगर आप एग्रीकल्चर से हट भी जाएं, थोड़ा सा एक मिनट के लिए अगर आप हटें, तो दूसरे सेक्टर्स की बात करें वो भी इसी पॉलिसीज का शिकार हैं। मतलब ये जो पॉलिसीज है इसी इशू का शिकार है। इशू क्या मतलब कि जैसे प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव है, इंडिया मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को प्रोडक्ट लिंक्ड प्रोडक्ट जब आप बना रहे हैं तो हम इंसेंटिव देंगे। उसमें भी क्या है कि हम डोमेस्टिक फर्म को मार्केट कंपटीशन से बचा रहे हैं। जो आप इंपोर्ट पे बैन लगाते हैं, इंपोर्ट टैरिफ ज्यादा करते हैं, इसमें भी आप जो डोमेस्टिक फर्म्स है उसको मार्केट कंपटीशन से बचा रहे हैं, मार्केट फोर्सेस से बचा रहे हैं, है कि नहीं? तो अगर आप उनको देखें, उन सारे सेक्टर्स को अगर आप ले लें तो सब भैया इशू सेम ही है। कहने का क्या मतलब है? कहने का यह मतलब है कि अगर इकोनॉमिक, देखिए greater play of the free market, free market अगर ज्यादा आएगा, यहां पे सरकार कह रही है कि हम फ्री मार्केट दे रहे हैं, हम फ्री मार्केट दे रहे हैं, मार्केट कंपटीशन ज्यादा होगा। लेकिन अगर आप देखिए अभी जो मैंने आपको बताया, सरकार खुद ही डोमेस्टिक फर्म्स को बचाती है।
ताकि मार्केट, भाई आरसीईपी से हम दूर क्यों हुए? हमको पता था कि आप समझ रहे हैं, थोड़ा देखिए टेक्निकल तो नहीं हो रहा हूं ना मैं, आरसीईपी से हम क्यों दूर हुए? क्योंकि हमको यह लग रहा था कि हमारा डोमेस्टिक मार्केट बर्बाद हो जाएगा, चाइना अपने प्रोडक्ट्स को यहां, न्यूजीलैंड अपने डेयरी प्रोडक्ट्स को यहां बेचेगा तो हम बर्बाद हो जाएंगे। यानी कि हम खुद ही मार्केट कंपटीशन से एक तरीके से पीछे हट गए कि मार्केट फोर्सेस जो हैं वो हमको बर्बाद कर सकती हैं, और वो सही भी है। तो अब सरकार ये कैसे कह सकती है कि फ्री मार्केट जो है that will improve the outcomes for farmers, जब सरकार खुद ही ऐसी पॉलिसीज लेके आ रही है जो एक तरीके से मार्केट फोर्सेस को मतलब अंदर एंटर ना होने दे, हम थोड़ा सा फिलहाल अपने लोगों के लिए काम करें, समझे? ये चीज है। तो आप देख सकते हैं डेटा यही बताता है कि जो bulk of the farm produce है दैट वाज ट्रेडेड प्राइवेटली। बिल्कुल यही तो किसान कह रहे हैं कि भाई इन लॉ से पहले भी हम प्राइवेट प्लेस को बेचते थे जब ये कानून जो है वो फोर्स में नहीं आया था। तो की कंसर्न क्या होना चाहिए कि भाई इंसेंटिव और institution, creation of incentives and institution, market economy के लिए पहले आप इंसेंटिव्स दो और फिर इंस्टीट्यूशन बनाओ ताकि प्रॉपर तरीके से फंक्शन कर सके फार्मर्स और एक लेवल प्लेइंग फील्ड हो, ठीक है। तो ये चीज है। अब आप देख लीजिए अभी एनएफएचएस 5 ये जो डेटा आया है इसमें क्या बताया गया कि several Indian state child malnutrition 2015 से 2019 तक काफी बड़ा है। ये दोस्तों आर्टिकल था, आई होप आप समझे होंगे, थोड़ा टेक्निकल तो नहीं किया ना मैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर मैं अपना जो थोड़ी बहुत मुझे बुद्धि है, किसानों को भी बैठना चाहिए और सरकार को भी बैठना चाहिए। और ऐसा नहीं है कि इस एक्ट में सब कुछ गलत है, ठीक है, कुछ चीजें सही भी है। तो मेरे ख्याल में जो किसानों के हित में किसान अपनी बात रखे और सरकार अपनी बात रखे, हालांकि यही हो रहा है, सरकार किसान कह रही है कि हम ये पूरा जो आप एक्ट है वो वापस लो, लेकिन एक बात मेरे ख्याल में और देखें और उसके बाद एक बढ़िया सा प्रॉपर एक ऐसा कानून हो जो अल्टीमेटली किसानों को सबसे ज्यादा प्रॉफिट दे। 12,100 सब्सक्राइबर है दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल पे, यही आप ज्वाइन करिएगा। इंस्टा पे मैं आ गया हूं, फिर से बता रहा हूं, आप मुझे यहां पे सवाल पूछ सकते हैं। कुछ रही पढ़ते रहिए, इधर से सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।